ओम भास्कराय नमः। जय छठी मैया। संयमित और संतुलित व्यवहार सुखमय जीवन का आधार का है यह छठी मैया का पावन व्रत त्योहार। आप सभी सम्मानित दर्शक गण को सूर्योपासना व लोक आस्था का पावन छठ महापर्व पर प्रकृति से उन्नत अनंत ऊर्जा से प्रस्फुटित पावन प्रकाश आपके व्यक्तित्व एवं कृतित्व को आलोकित कर आपके आयु, आरोग्य, वैभव, संपदा, यश, कृति और गुणवत्ता में वृद्धि करे। यह एक ऐसी पूजा जिसमें कोई पंडित पुजारी नहीं होता, जिसमें देवता प्रत्यक्ष होते हैं, जिसमें डूबते सूर्य को भी पूजते हैं, जिसमें व्रती जाति समुदाय से परे हैं, जिसमें सिर्फ लोक गीत गाते हैं, जिसमें पकवान ठेकुआ घर में बनता है, जिसमें घाट पर कोई उच्च निम्न नहीं होता, जिसमें प्रसाद अमीर गरीब सब श्रद्धा से ग्रहण करते हैं। दुनिया कहती है जिसका उदय हुआ है उसका अस्त होना निश्चित है, लेकिन यह महापर्व यह सिखाता है जो डूबता है उसका उदय भी निश्चित है। ऐसे सामाजिक सौहार्द, सद्भाव, शांति, समृद्धि और सादगी से तिरोहित सूर्य देव की आस्था से महापर्व छठ पूजा की हार्दिक और अनंत शुभकामनाएं हमारे सभी Living Happily के दर्शकों को। छठ महापर्व के इस मंगल अवसर पर आपके परिवार एवं आपकी सभी जायज मनोपा-, मनोकामनाएं पूरी हो। आने वाला समय आपके लिए स्वास्थ्य तथा समृद्धि लाए। यह पर्व है जिसमें हम सब बड़ी खुशियों से मनाते हैं, जहां की मुख्यतः बिहार और उत्तर प्रदेश की यह शान मानी जाती है छठ पर्व। छठ पर्व का पर्व यह कार्तिक मास की शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि को दीपावली के छह दिन बाद मनाया जाता है। 2023 में छठ के पर्व की शुरुआत यह 17 अक्टूबर से हो गई है और 20 अक्टूबर को इसका समापन होगा। चार दिनों तक चलने वाला यह पर्व पहले दिन नहाय खाए, दूसरे दिन खरना और अन्य दो दिनों में छठ पूजा की जाती है। नए चूल्हे पर प्रसाद बनाया जाता है। खरना के दिन महिलाएं जो व्रती होती हैं उपवास रखती हैं और शाम को मिट्टी के नए चूल्हे पर आम की लकड़ी द्वारा गुड़ की खीर बनाती हैं। इस प्रसाद को ग्रहण करने के बाद ही निर्जला व्रत की शुरुआत हो जाती है और जिसका पारण यानी कि व्रत खोलना दिन सूर्य होने के बाद ही किया जाता है, यानी कि चौथे दिन।
छठ पूर्व के दिन सूर्यदेव और षष्ठी मैया की पूजा की जाती है। साथ ही इस दिन शिव जी की भी पूजा की जाती है। इस त्योहार को सबसे ज्यादा बिहार, झारखंड, पूर्वी उत्तर प्रदेश और पश्चिम बंगाल, नेपाल, जहां कहीं भी विश्व में यहां के निवासी रह रहे हैं, बड़ी ही धूमधाम से मनाते हैं। मुख्य रूप से यह पूर्व जो छठ पर्व है, इसकी उपासना के लिए किया जाता है, सूर्य को खुश करने के लिए किया जाता है, क्योंकि सूर्य ही अल्टीमेट सोर्स ऑफ एनर्जी हमारे माने जाते हैं, जिससे कि हमारे पूरे परिवार पर उनका आशीर्वाद बना रहे और हम पूरे वर्ष हर्ष उल्लास के साथ अपने कार्य में लगे रहें। साथ ही यह व्रत संतान से सुखद भविष्य के लिए भी किया जाता है। ऐसी मान्यता है कि छठ का व्रत करने में ही संतान को संतान की प्राप्ति होती है और सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती है। चार दिन का यह त्यौहार है जिसमें साफ सफाई का खास ध्यान रखा जाता है। इस त्यौहार में गलती की रत्ती भर भी गुंजाइश नहीं होती है। इस व्रत को करने के नियम इतने कठिन हैं कि इसी वजह से इसे महापर्व पर्व और महाव्रत के नाम से संबोधित किया जाता है। चलिए आपको हम वीडियो में आगे ले जाएं, इससे बता दूं अपना परिचय। मैं Narendra Kumar, wellness consultant, entrepreneur trainer, आप सबों का Living Happily में स्वागत करता हूं और आप सबों से विनम्र निवेदन करता हूं, आप हमारे चैनल को अगर पहली बार आए हैं तो अवश्य ही सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, अपने सगे संबंधियों के साथ साझा करें और कमेंट करके अपने विचारों को प्रकट करें। तो आइए हम जानते हैं कि कौन है छठी मैया। इससे जुड़ी कई कथाएं हैं, पौराणिक कथाएं हैं, दंत कथाएं हैं, सबको हम आज एक एक बार आपके समक्ष प्रस्तुत करने का प्रयास करेंगे। इसके बारे में अनेक कथा है। इसमें एक मान्यता के अनुसार छठ देवी सूर्य देव की बहन है। उन्हें ही प्रसन्न करने के लिए जीवन के महत्वपूर्ण अवयवों में से सूर्य व जल को महत्ता को मनाते हुए उन्हें साक्षी मानकर भगवान सूर्य की आराधना तथा उनका धन्यवाद करते हैं, उनकी कृतज्ञता प्रकट करते हैं। मां गंगा, यमुना या किसी भी पवित्र नदी या पोखर तालाब के किनारे यह पूजा मूलतः की जाती है। षष्ठी मां यानी कि छठ माता बच्चों की रक्षा करने वाली देवी है। इस व्रत को करने से संतान को दीर्घायु होने का वरदान मिलता है। मार्कंडेय पुराण की अगर माने तो इसमें उल्लेख है कि सृष्टि की अधिष्ठात्री प्रकृति देवी ने अपने आप को छह भागों में विभाजित किया है। इनके छठे अंश को सर्वश्रेष्ठ मातृदेवी के रूप में जाना जाता है, जो ब्रह्मा की मानस पुत्री हैं। ये बच्चों की रक्षा करने वाली देवी हैं। कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष को षष्ठी को देवी की पूजा की जाती है। शिशु के छह दिनों बाद इन्हीं देवी की पूजा की जाती है। इनकी प्रार्थना से बच्चे को स्वस्थ, सफलता और दीर्घायु होने का आशीर्वाद प्राप्त होता है। पुराणों में माने तो इनकी देवी का कात्यायनी के नाम से जाना जाता है, जिनकी नवरात्रि की षष्ठी तिथि को पूजा की जाती है। अस्ताचल सूर्य से आशीष लेने का प्रचलन कथा के अनुसार प्रियव्रत नाम के एक राजा थे। उनकी पत्नी का नाम था मालिनी। दोनों को कोई संतान नहीं थी। इस बात से राजा और उनकी पत्नी बड़े ही दुखी रहते थे। उन्होंने एक दिन संतान प्राप्ति की इच्छा से महर्षि कश्यप द्वारा पुत्रेष्टि यज्ञ कराया। इस यज्ञ के फलस्वरूप रानी गर्भवती हो गई। नौ महीने बाद संतान सुख प्राप्त करने का जब समय आया तो रानी को मरा हुआ पुत्र प्राप्त हुआ। इस बात को पता चलने पर राजा को बहुत दुख हुआ। संतान शोक में वह आत्महत्या करने का मन बना लिया, लेकिन जैसे ही राजा ने आत्महत्या करने की कोशिश की, उसके सामने एक सुंदर देवी प्रकट हुई। देवी ने राजा को कहा, मैं षष्ठी देवी हूं, मैं लोगों को पुत्र का सौभाग्य प्रदान करती हूं। इसके अलावे जो सच्चे भाव से मेरी पूजा करता है उसके सभी प्रकार के मनोरथ को पूर्ण मैं करती हूं। यदि तुम मेरी पूजा करोगे तो मैं तुम्हें पुत्र रत्न प्रदान करूंगी। देवी की बातों से प्रभावित होकर राजा ने उनकी आज्ञा का पालन किया। राजा और उनकी पत्नी ने कार्तिक शुक्ल की षष्ठी तिथि के दिन देवी षष्ठी की पूरे विधा विधि विधान से पूजा की। इस पूजा के फलस्वरूप उन्हें एक सुंदर पुत्र की प्राप्ति हुई। तभी से छठ का पावन पर्व मनाया जाने लगा। छठ व्रत के संदर्भ में एक अन्य कथा के अनुसार महाभारत में देखेंगे, जब पांडव अपना सारा राजपाट जुए में हार गए थे, तब द्रौपदी ने छठ व्रत रखा। इस व्रत के प्रभाव से माना जाता है कि उनकी सारी मनोकामनाएं पूरी हुई तथा पांडवों को राजपाट वापस मिल गया। इसे सभी धर्मों के लोग मनाते हैं, खासकर बिहार में मुस्लिम भी इसे मनाए मनाते हैं, ऐसा पाया गया है। बिहार और उत्तर प्रदेश में इस पर्व को शान के नाम से जाना जाता है। दुनिया का यह एकमात्र इकलौता ऐसा पर्व है जिसकी महत्ता दिन व दिन बढ़ती जा रही है। आज ये पर्व हिंदुस्तान में ही नहीं बल्कि मलेशिया के अलावे इंग्लैंड, अमेरिका और जहां कहीं भी हमारे भारतीय बंधु हैं वहां बड़े धूमधाम से मनाते हैं। अब मैं बात करूं कि यह छठ पूजा क्यों जरूरी है।
मित्रों, हम सब जानते हैं कि हमारी परंपराएं नहीं बदलती, उसमें सुधार होता है। हमारी संस्कृति नहीं बदलती, उसमें सुधार होता। हमारे आचरण में भी सुधार की जरूरत है, हमारे विचारों में भी जरूरत है सुधार की। जैसे आज प्रकृति के हर कुछ परिवर्तित हो रहे हैं, सुधार हो रहे हैं, इसी तरह से हमारे विचारों में भी सुधार की आवश्यकता है। आप छठ पर्व में सिर्फ शुद्ध और पवित्र और ताजे फल ही चढ़ाते हैं। यह हमें संदेश देता है कि हमारी विचार भी पवित्र होने चाहिए, ताजा होना चाहिए। हमें लर्निंग, अनलर्निंग और रीलर्निंग, ये तीनों विधा मालूम होनी चाहिए। यही संदेश छठ पर्व देता है। और अगर इसकी तुष्टिकरण की बात की जाए, कई लोग जो अलग प्रदेश के हैं, जो छठ व्रत के बारे में नहीं जानते हैं, उनके, उन्हें मैं बता दूं कि छठ पर्व हम क्यों मनाते हैं। यानी कि कई हमारे घर के भी बच्चे हैं जो नहीं जानते हैं, उनके लिए तुष्टिकरण, जस्टिफिकेशन मैं बता दूं कि यह धर्म के लिए नहीं, अपितु हम सब उस जड़ से जुड़े रहें, उस परंपरा से जुड़ी रहे, उस संस्कृति से जुड़े रहें जहां से हमारी उत्पत्ति हुई है, जहां से हम उठे हैं, ऊपर उठे हैं। अपनी परंपरा, सभ्यता, संस्कृति, परिवार से धीरे धीरे आज हम रोजी रोटी के लिए, आजीविका के लिए, व्यापार के लिए दूर हो रहे हैं, उससे नजदीक बने रहें, इस चीज का संदेश यह छठ पर्व देता है। और खासकर उन पुत्र के लिए, उन पुत्री के लिए जो कि एक बहाना ढूंढते हैं छठ में जाने के लिए। आप देख पा रहे होंगे कि फ्लाइट में टिकट नहीं मिल रही है। भारत सरकार ने करीब 2000 से ज्यादा स्पेशल ट्रेन चलाई है, पर फिर भी यह भीड़ नियंत्रण होने का नाम नहीं ले रहा, क्योंकि यह एक शुभ अवसर है उन पुत्रों के लिए, पुत्रियों के लिए जो कि अपने माता पिता, भाइयों, संबंधियों, बाकी सबसे भी मिल पाते हैं। तो यह एक भाईचारा बढ़ाने का भी एक माध्यम होता है। उन मां के लिए भी जिन्हें अपनी संतान को देखे महीने नहीं वर्ष भी हो जाते हैं, उस परिवार को जो टुकड़े में बटे हुए हैं उन्हें भी एकजुटता का आज अवसर मिलता है यह छठ में। उस आजकल की नई बहू पुतो जिन्हें नहीं पता होता है कि ये एक बड़ा घर भी होता है, बड़ा आंगन होता है, बड़ा नदी होता है, वो सिर्फ two B H K, three B H K, four B H K में और उसे ही पूरा संसार परिवार मानते हैं। उनके लिए भी, जिनके लिए भी नदी सिर्फ वो वीडियो में देखते हैं, किताबों में सुनते हैं, पढ़ते हैं, उनके लिए भी यह छठ व्रत जरूरी है। उस परंपरा को जीवित रखने के लिए जो हम सब में समानता, इक्वलिटी का राइट देता है, जो हमारी संविधान भी इसके पक्षधर है, वकालत करता है। इसी पक्ष को मजबूत करता है हमारा छठ पर्व, जो बताता है कि बिना पुरोहित ब्राह्मण की भी पूजा की जा सकती है, जो सिर्फ उगते सूरज को नहीं डूबते सूरज को भी प्रणाम करना सिखाता है। कई नींबू, सुथनी, गाजर जो कि बड़े सस्ते माने जाते हैं, ऐसे फल को भी जिंदा रखने के लिए यह छठ पर्व अति आवश्यक है। सूप दौरा जो कि लोग बनाते हैं, हैंडीक्राफ्ट, इन्हें बताने के लिए भी कि ये हमारे समाज के अभिन्न हिस्सा हैं, इनका भी हमारे समाज में महत्व है। और खासकर उन दंभी पुरुषों के लिए जो नारी को कमजोर समझते हैं, भारतीयों के योगदान और हिंदुओं के सम्मान के लिए यह छठ पर्व बड़े ही धूमधाम से मनाया जाता है। सांस्कृतिक विरासत और आस्था को बनाए रखने के लिए परिवार और समाज में एकता, समरूपता, एकरूपता के लिए छठ पर्व हम मनाते हैं। और अंततः आपको बता दूं कि यह संयमित, संतुलित और व्यवहार पैदा करने के लिए छठ पर्व मनाया जाता है, ताकि हमारा जीवन सुखमय जीवन हो सके। और इसी आधार की स्थापना और निर्माण की जाती है छठ पर्व मनाकर, इसमें हम संकल्पित होते हैं। इस पर्व के दौरान महिलाएं साल भर में कम से कम एक दिन अपने खानदान के लिए गीतों के माध्यम से बेटी मांगती हैं, जो कि सचमुच एक यूनिक है। छठ पर्व के पावन अवसर पर गाए जाने वाले गीतों में से आप को एक गीत गुनगुना के मैं सुनाऊंगा। रुनकी झुनकी बेटी मांगिला, पढ़ल पंडितवा दमाद, ये छठी मैया दर्शन दीही न अपन। इसका मतलब यह है कि हमें घर में सिमटी सकुचाई रहने वाली बेटी नहीं चाहिए, बल्कि हमें एक ऐसी बेटी चाहिए जिनके कदमों की आवाज से सब कुछ गूंजता रहे। और इन बेटियों के लिए जो वर मिले, पैसे वाले हो या ना हो, पढ़ा लिखा जरूर हो, केवल प्रार्थना गीतों में ही नहीं बल्कि छठ पर्व के दौरान कई मौके पर हमारे संस्कृति में महिलाओं के लिए सम्मान का एक प्रतीक के रूप में देखा जाता है। इसीलिए हमें महिलाओं का, लड़कियों का सम्मान करना चाहिए। और इस आस्था के महापर्व सूर्योपासना छठ व्रत के पावन अवसर पर आप सभी Living Happily के दर्शकों को मैं अपने हृदय की गहराइयों से आपके सपरिवार को हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं। छठी मैया आप सभी को सदैव कल्याण करें। जय छठी मैया। और अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अवश्य ही सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें। मैं फिर मिलता हूं इसी तरह की वीडियो से। जय छठी मैया, जय भास्कराय नमः।